Namaskar friends, online tech सब कुछ हिंदी में एक बार फिर से आपका स्वागत है। लाल से लिखे सब्सक्राइब बटन को क्लिक कर लें और इस channel को subscribe करें।
चलिए video को शुरू करते हैं। इस video में हम बात करेंगे कुछ गलत एक्टिविटी के वजह से काफ़ी सारे csp को बंद किए जा चुके हैं। वो कौन सी गलत एक्टिविटीज़ थी उसी के बारे में हम इस video में बात करेंगे। ये जो रॉन्ग एक्टिविटी है, एक तरह से कहें केवल स्टेट बैंक csp में ही नहीं, केवल उस वजह से केवल स्टेट बैंक का csp ही नहीं बंद किया गया, बल्कि और बैंकों में भी उस एक्टिविटी को देखते हुए उस csp को बंद कर दिया गया परमानेंटली। तो क्या गलतियां करते हैं csp एजेंट, उसके बारे में हम इस video में बात करने वाले हैं। तो चलिए video को शुरू करते हैं। Video को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे channel पर पहली बार आए हैं तो csp से रिलेटिव एंड सीएससी से रिलेटिव किसी तरह का अपडेट पाने के लिए video के नीचे लाल से लिखे subscribe बटन को क्लिक करके इस channel को आप ज़रूर subscribe करें। तो चलिए video को शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि कौन सी एक्टिविटीज़ रही है csp की। यहाँ पे सभी को पता है कि हमें पर transaction हमें यहाँ पे कमीशन जनरेट होता है और उसी को मंथ में जनरेट करके जो भी हमारा कमीशन टोटल होता है उसके थ्रू जो हमारा पेमेंट मंथ का आता है csp का। तो यहाँ पे बहुत सारे csp ऑनर क्या करते हैं कि वो transaction को बढ़ाने के लिए जो है अपना transaction, सपोज that कोई अगर transaction करता है दस हज़ार का, तो उनका जो है transaction तोड़ करके यानी कि थ्री थ्री या दो बार में उनका transaction करते हैं, जिससे उनका डबल कमीशन जनरेट होता है। आप सभी को पता है कि आप चाहे तीन हज़ार निकालें तो पंद्रह रुपया का कमीशन है, या आप दस हज़ार निकालें तो पंद्रह रुपया का कमीशन है। तो बहुत सारे csp ऐसा करते हैं कि उस जो transaction को है वो दो बार में करते हैं, तीन बार में करते हैं, जिससे उनका कमीशन इंक्रीज हो। तो अगर आप भी ऐसा अगर गलती कर रहे हैं तो आप कभी भी ऐसा गलती न करें और भविष्य में भी ऐसा गलती न करें, क्योंकि ऐसे जो भी transaction कर रहे थे उन सभी csp को एक तरह से कहें बैंक स्ट्रिक्ट एक्शन लेते हुए उन सभी csp को परमानेंटली बंद कर चुका है। बहुत सारे ऐसे csp। तो आप ऐसा कभी भी ना करें कि जो भी बीस हज़ार निकालने हैं या दस हज़ार निकालने हैं, उनका जो है transaction तोड़ के यानी कि उनका दो बार तीन बार एक ही आदमी का transaction ना करे। अगर बैंक के पकड़े जाने में अगर आप आते हैं, इस तरह के transaction आपको पाए जाते हैं, तो आपका जो है csp परमानेंटली बंद किया जाएगा। तो इस तरह से बहुत सारे लोगों का मैंने देखा है, और भी बैंकों में, पीएनबी बैंकों के csp में भी मैंने ऐसे देखा है कि उन लोग का अगर इस तरह से transaction उन्होंने किया हुआ था और उनका csp बंद कर दिया गया। यहाँ तक कि मैंने स्टेट बैंक के ही अपने साथी का भी इसी तरह कुछ ऐसा ही हुआ कि उनका इस तरह से transaction पाया गया और उनका परमानेंटली ऐसा जो है csp बंद कर दिया गया। तो आप इस तरह से transaction ना करें। अगर आपका भी अगर इस तरह से transaction आप करते हैं तो उसको बंद कर दें। जितना आप कस्टमर वो निकालना चाहता है उसको एक बार में ट्रांजैक्शन करें, दो बार या तीन बार करके ऐसे ट्रांजैक्शन न करें, क्योंकि बैंक जब भी बैंक के नज़र में जैसे ही आपको उस ट्रांजैक्शन को आएगा तो बैंक आपका जो है आईडी परमानेंटली बंद कर दिया जाएगा और आपका csp बंद हो जाएगा। तो इस का आप ज़रूर ध्यान रखें। कभी-कभी कोई कस्टमर आता है, एक बार निकालने के बाद उसको पुनः दोबारा पैसे की ज़रूरत लगती है तो दोबारा ट्रांजैक्शन करने आता है। इसी स्थिति में आप थोड़ा सा ऐसा एक दो आते हैं, लेकिन बैंक को भी इस चीज़ को समझती है कि कोई एक दो अगर आप दिन भर में कोई एक कश, एक कस्टमर का ऐसा ट्रांजैक्शन हुआ है तो बैंक भी उस चीज़ को इग्नोर करती है। उसके लिए हमें हबड़ाने की यानी घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर किसी का आपने ऐसे ट्रांजैक्शन एक दिन में दो बार तीन बार कर दिया है तो एक दो का मायने नहीं रखता है। अगर ऐसे ट्रांजैक्शन अगर ज़्यादा आपके ट्रांजैक्शन में पाए गए तो आपका csp को बंद किया जा सकता है। तो आप ऐसे चीज़ों को ज़रूर ध्यान रखें। हमारे भी काफ़ी जगहों पर ऐसे सुनने में आया कि इस तरह के ट्रांजैक्शन करने वाले csp को बंद कर दिया गया है। तो इस video में इतना ही। SBI CSP से रिलेटिव, सीएससी से रिलेटिव, टैक्स से संबंधित किसी भी तरह के अपडेट को पाने के लिए video के नीचे लाल से लिखे सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके इस channel को जरूर subscribe करें, ताकि ऐसे ही कुछ महत्वपूर्ण video आपको मिलती रहे। तब तक के लिए thank you, धन्यवाद। मिलते हैं आपको नेक्स्ट video में ऐसे ही कुछ महत्वपूर्ण video के साथ। तो channel को subscribe करना ना भूलें। Thank you, धन्यवाद।